हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं रमाकांत पटेल और आप देख रहे हैं SCIENCE ZONE Academy Chhindwara. यदि स्टूडेंट्स आप मध्य प्रदेश में बीएससी नर्सिंग कॉलेज लेना चाहते हैं, गवर्नमेंट कॉलेज, तो स्टूडेंट्स आप लोगों को नर्सिंग का एग्ज़ाम देना होगा। इस एग्ज़ाम को केवल मध्य प्रदेश की लड़कियां ही देती हैं और चाहें तो अदर स्टेट की भी लड़कियां इसमें पार्टिसिपेट कर सकती हैं, लेकिन बॉयज़ PNST के एग्ज़ाम को नहीं देते हैं। इसके लिए स्टूडेंट्स आप लोगों का बायोलॉजी सब्जेक्ट होना चाहिए, पीसीबी सब्जेक्ट से यदि आप पढ़ रहे हैं, यदि आप इलेवेंथ रनिंग में हैं तो भी आप ट्रायल के लिए पेपर दे सकते हैं, यदि आप ट्वेल्थ रनिंग में हैं तो भी आप PNST का एग्ज़ाम दे सकते हैं, यदि आप ट्वेल्थ पास आउट भी हो चुके हैं, ठीक है, गैप भी आपका हो चुका है, तो भी स्टूडेंट्स आप इस एग्ज़ाम को दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो स्टूडेंट्स एप्लीकेशन फॉर्म कब आएंगे? तो आप लोगों के फर्स्ट वीक में आ जाएंगे, मई में एप्लीकेशन फॉर्म लगभग, ठीक है, पंद्रह से बीस दिन तक फॉर्म भराए जाते हैं। उसके बाद में स्टूडेंट्स करेक्शन विंडो भी ओपन होता है, यदि आप फॉर्म भरने में कुछ गलत कर देते हैं तो उसके लिए करेक्शन विंडो भी रहेगा आपका। फिर आप लोगों के स्टूडेंट्स एडमिट कार्ड आ जाएंगे जून के, ठीक है, स्टार्टिंग स्टार्टिंग में। फिर स्टूडेंट्स जैसे एडमिट कार्ड आएंगे स्टूडेंट्स तो थर्ड वीक के यदि फर्स्ट में ही आ जाते हैं या स्टूडेंट्स सेकंड वीक में यदि आप लोगों के एडमिट कार्ड आ जाते हैं तो थर्ड वीक में स्टूडेंट्स फिर आप लोगों के, ठीक है, एग्जाम डेट हो जाती है डिक्लेयर। एग्जाम आपका जो है वो थर्ड वीक जून में जाने की संभावना है और फिर रिजल्ट स्टूडेंट्स आपका सेकंड वीक जुलाई में आ जाएगा और फिर आगे की जो प्रोसेस है वो एज it is चलते रहेगी, जैसे काउंसलिंग प्रक्रिया होती है। तो स्टूडेंट्स PNST का एग्जाम क्या होता है? प्री नर्सिंग सिलेक्शन टेस्ट, ठीक है, प्री नर्सिंग सिलेक्शन टेस्ट यदि आप ट्वेल्थ रनिंग है तो भी दे सकते हैं, मार्कशीट की कोई ज़रूरत नहीं होती है क्योंकि टेंथ की मार्कशीट के बेस पर आपका फॉर्म भर जाता है। फिर जब आपका रिजल्ट आ जाएगा, आपको कॉलेज मिल जाएगा, उस समय स्टूडेंट्स फिर आप ट्वेल्थ की मार्कशीट लगाएंगे। तो आप ये, ठीक है, चिंता ना कीजिएगा कि सर हम अभी हम ट्वेल्थ रनिंग में हैं, हमारी मार्कशीट नहीं आई है, हमारा रिजल्ट नहीं आया है, तो क्या हम PNST के एग्ज़ाम की तैयारी करें या ना करें। तो आप स्टूडेंट्स बेझिझक तैयारी कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। जब आपका रिजल्ट आ जाता है उसके बाद में मार्कशीट लगती है। ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स मिनिमम परसेंट होना चाहिए फोर्टी फाइव परसेंट से ऊपर। यदि स्टूडेंट्स आपके पैंतालीस परसेंट से ऊपर बनना है, ठीक है, तो आपको घबराने की ज़रूरत ही नहीं है। और यदि आपको सप्लीमेंट्री भी आती फिर भी आप पास हो जाते हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, पास होना चाहिए, ठीक है, फोर्टी फाइव परसेंटेज के साथ में, तो आप PNST के फॉर्म को भर सकते हैं। ये आपका स्टूडेंट्स ग्रेजुएशन कोर्स होगा जिसे हम लोग बीएससी नर्सिंग के नाम से जानते हैं। यदि आप बीएससी नर्सिंग करते हैं तो स्टूडेंट्स आपकी पढ़ाई का पूरा खर्च गवर्नमेंट उठाती है। चार हज़ार दो सौ रुपये मंथली जो है स्टाइफंड मिलता है, ठीक है, भत्ता मिलता है मान के चलिए पढ़ाई लिखाई के लिए। रहना खाना पीना सब स्टूडेंट्स आपका उसी पैसे में हो जाता है। स्कॉलरशिप भी आपको अलग मिलती है। स्टेट लेवल एग्जाम है मध्य प्रदेश के लिए, मेडिकल कोर्स होता है ये। एग्जाम कौन कंडक्ट कराएगा? तो स्टूडेंट्स एग्जाम कंडक्ट कराता है प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड, जिसे स्टूडेंट्स हम लोग व्यापम के नाम से जानते हैं। जी हाँ स्टूडेंट्स, पेपर आपका ऑनलाइन होगा, एप्लीकेशन फॉर्म भी आपका ऑनलाइन भराया जाएगा।
ठीक है, तीन घंटे का स्टूडेंट्स आपका ऑनलाइन पेपर होता है, कंप्यूटर पर बेस्ड, आपको सिर्फ टिक मार्क करना होता है। यदि आप एक भी दिन कंप्यूटर पर नहीं बैठे हैं तो भी आप पेपर दे सकते हैं। कंप्यूटर चलाने के लिए आपके पास में कोई सर्टिफिकेट की आवश्यकता नहीं है। कोई भी बच्चा आसानी से पेपर में टिक लगा सकता है, क्योंकि आपको इसमें कंप्यूटर नहीं चलाना है, केवल टिक लगाना है। चार ऑप्शन दिए जाएंगे, आपको पढ़ के सॉल्व करके आपको वहाँ पर एक कॉपी मिलती है, मतलब पेज मिलेंगे ए फोर साइज के और पेन मिलेगा। आपको पहले कॉपी पेन में सॉल्व करना है, पेज में जो भी आंसर आएगा टिक मार्क करते हुए चलना है। ठीक है, तुक्केबाजी वाला सिस्टम नहीं होगा। आप सोचें कि हम इलेवंथ और ट्वेल्थ पूरा पढ़ लिए हैं, हमारे अच्छे परसेंटेज बन गए हैं, तो क्या हम PNST पास कर सकते हैं? जी नहीं। या हमारे बहुत कम परसेंटेज बने हुए हैं, क्या हम PNST निकाल सकते हैं? बिल्कुल निकाल सकते हैं। कंडीशन ये है स्टूडेंट्स कि आपको पूरा इलेवंथ पढ़ना पड़ेगा, पूरा ट्वेल्थ पढ़ना पड़ेगा और इसका एडवांस पढ़ना पड़ेगा आप लोगों को। तो स्टूडेंट्स ये आप किसी भी कोचिंग संस्थान से, आप बाहर भी कोचिंग ज्वाइन कर सकते हैं यदि आप करना चाहें तो, या स्टूडेंट्स आप SCIENCE ZONE Academy के माध्यम से भी ऑनलाइन कोचिंग ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि सर्वाधिक सिलेक्शन देने वाला एकमात्र कोचिंग संस्थान है। तो स्टूडेंट्स आठ जून ये आप लोगों की एग्जाम की डेट थी लास्ट ईयर। यदि स्टूडेंट्स आप इस बार तैयारी करेंगे तो स्टूडेंट्स लगभग जून के स्टार्टिंग में या एंडिंग में आपके पेपर कंडक्ट कराए जाएंगे। जनरल वाली लड़कियों को इसके फॉर्म भरने के लिए चार सौ रुपये लगते हैं, S T S C O B C की लड़कियों को इस फॉर्म को भरने के लिए दो सौ रुपये लगते हैं। पेपर दो शिफ्ट में होता है, किसी बच्ची का पेपर सुबह की शिफ्ट में होगा, किसी बच्ची की पेपर जो है शाम वाली शिफ्ट में होगा। तो ऐसे जो है शिफ्ट में पेपर होता है, ऑनलाइन पेपर होगा। पेपर में क्या क्या पूछा जाता है तो students physics, chemistry, botany, zoology और इंग्लिश। एक क्वेश्चन एक नंबर का होता है, एक एक सब्जेक्ट से तीस तीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं, डेढ़ सौ क्वेश्चन रहेंगे डेढ़ सौ नंबर के लिए। तीन घंटे में आपको ये पेपर अटेंड करना है। यहाँ पर जो आपका सिलेबस पैटर्न होता है स्टूडेंट्स इलेवेंथ, ठीक है, प्लस ट्वेल्थ का रहेगा और प्लस पूरा एडवांस रहेगा। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोग यदि एडवांस की तैयारी नहीं किए तो स्टूडेंट्स आपका पेपर नहीं निकलने वाला है। अभी एडवांस कहाँ पढ़े तो स्टूडेंट्स आप लोगों को एनसीईआरटी पढ़ना पड़ेगा, आपको रेफरेंस युग, बोध, प्रबोध, नवबोध, ठीक है, आपको फिर स्टूडेंट्स अरिहंत पढ़ना पड़ेगा, फिर पुण्यकार, फिर महावीर आपको पढ़ना पड़ेगा, फिर आपको सेल्फ स्कोरर लगाना पड़ेगा। तो ऐसे स्टूडेंट्स आप लोगों को दस से बारह बुक से तैयारी करना पड़ेगा, तब जाके PNST निकलेगा। और नहीं तो आप किसी भी कोचिंग संस्थान में कोचिंग ज्वाइन कीजिए, उनका स्टडी मटेरियल पढ़िए, मॉक टेस्ट लगाइए, ठीक है, उनके कोचिंग के नोट्स ले लीजिए, पीवाईक्यू आप ले लीजिए, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर। आपको स्टूडेंट्स यहाँ पर लाइव टेस्ट लगाना होगा जैसा आपका पेपर आता है, रिकॉर्डिंग क्लासेस ले लीजिए यदि आप बाद में कभी भी तैयारी करना चाहें, उसको देखना चाहें। तो ये सभी चीज़ें जब तक आप नहीं लगाएंगे स्टूडेंट्स आपका सिलेक्शन नहीं होगा। हमारे कोचिंग से सबसे ज़्यादा सिलेक्शन होने के चांस इसलिए बच्चों के बनते हैं क्योंकि स्टूडेंट्स उन्हें हम बेसिक से लेकर एडवांस तक पूरा पढ़ाते हैं, डेली की क्लासेस उनको रिकॉर्डिंग भी देते हैं।
प्रीवियस ईयर के पूरे क्वेश्चन पेपर मिलते हैं सॉल्यूशन के साथ में, लाइव टेस्ट होते हैं, मॉडल क्वेश्चन पेपर लगाए जाते हैं, डीपीपी आपको दी जाती है, डेली प्रैक्टिस सॉल्विंग क्वेश्चन आपको दिए जाते हैं। आपको स्टूडेंट्स यहाँ पर, ठीक है, रिवीजन क्लासेस साथ में मिलती हैं कि आप उसे रिवाइज कर सकें बाद में कभी भी। आपके डाउट सेशन क्लासेस रहती हैं और आपकी ब्रशअप क्लासेस रहती हैं। ये सारी फैसिलिटी स्टूडेंट्स आप लोगों को दी जाती है बहुत ही कम फीस में, फीस भी आप इंस्टॉलमेंट में जमा कर सकते हैं। एज लिमिट क्या है तो स्टूडेंट्स जब आप फॉर्म भरेंगे उस समय आपकी मिनिमम एज सत्रह वर्ष होना चाहिए। मैक्सिमम का कोई क्राइटेरिया नहीं है, मतलब तीस साल के आसपास भी यदि आपकी उम्र हो जाए तब भी आप जो है नर्सिंग की एग्जाम दे सकते हैं। जो आशा कार्यकर्ता है वो भी इसके फॉर्म दे भर सकती हैं और उनके लिए फिर फ्रेंड्स थर्टी फाइव तक भी एज लिमिट रखी गई है। तो आप इसकी एज की टेंशन ना रहे आप लोगों को। यदि आप मिनिमम सत्रह हो चुके हैं तो आप फॉर्म भर दीजिएगा। बारहवीं में पैंतालीस परसेंटेज आपके होना चाहिए, चाहे आप डायरेक्ट पास हो जाएं या सप्लीमेंट्री के साथ हो जाएं या आप ग्रीस लग के पास हो, फोर्टी फाइव परसेंटेज आपके मांगा गया है, तो ये आप लोगों के पास में होना चाहिए। फॉर्म भरने से पहले स्टूडेंट्स आप लोगों का आधार कार्ड अपडेट होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपकी छठवीं सातवीं क्लास के समय में आधार कार्ड अपडेट हुआ था, वही पुरानी फोटो आपकी पाँचवीं छठवीं क्लास की, वैसी फोटो नहीं होना चाहिए। करंट में आपका आधार कार्ड अपडेट होना चाहिए, आपका थंब इंप्रेशन सही से लग जाए, अंगूठे के निशान, उंगलियों के निशान, ठीक है, ये सारी चीज़ें स्टूडेंट्स आप नाम देख लीजिए, जो आपकी दसवीं की मार्कशीट में नाम है, मम्मी का नाम, आपका नाम, पापा का नाम, वैसे स्टूडेंट्स आधार कार्ड में भी होना चाहिए, कोई भी गड़बड़ी ना हो, आप फॉर्म भर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। और यदि आपके डॉक्यूमेंट्स में भी कोई गड़बड़ी है तो आप फॉर्म भर सकते हैं, बाद में उसको करेक्शन करवा लीजिएगा। तो ये था स्टूडेंट्स आपके लिए वीडियो। यदि आप कोचिंग करना चाहते हैं तो आपको पूरी फैसिलिटी प्रदान की जाएगी और सर्वाधिक सिलेक्शन देने वाला एकमात्र मध्य प्रदेश का कोचिंग संस्थान है जो नर्सिंग की फील्ड में सबसे ज़्यादा सिलेक्शन दे रहा है ऑल इंडिया लेवल पर। तो आप भी अपना करियर बनाना चाहते हैं नर्सिंग एग्जाम में तो कांटेक्ट कीजिएगा मेरे मोबाइल नंबर nine four zero seven three eight four zero four two पर। मिलेंगे फिर ऐसे ही अपडेट के साथ में, तब तक के लिए thank you, bye bye and take care.